हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज मैं आप लोगों को HDFC securities से ऑप्शंस पे ट्रेडिंग कैसे करते हैं वो मैं बताने वाला हूं और सिखाने वाला हूं। लाइव मैं सारा प्रोसेस आपको करके दिखाऊंगा और वहां से एग्जिट भी कैसे होते हैं वो भी मैं आप लोगों को सिखाऊंगा। तो वीडियो जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। और हाँ, आप स्टॉक मार्केट सीखना चाहते हैं, कंप्लीट इंट्राडे ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, कंप्लीट ऑप्शंस ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझे कॉल या मैसेज कर सकते हैं और आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। ओके, तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का वीडियो हमारा ये है कि HDFC securities से ऑप्शंस पे ट्रेडिंग कैसे करते हैं। तो चलिए हम अपने ऐप पे चलते हैं। तो ऐप पे लॉगिन होने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस हमको दिखाई देता है। ओके, नया वाला ऐप कुछ इस टाइप का है। अगर आप न्यू ऐप अपडेट नहीं किए हैं, न्यू ऐप पे लॉगिन नहीं हुए हैं तो हो जाइए। न्यू ऐप काफ़ी अच्छा है और ये कमाल का ऐप है, ज़रूर आप लोग न्यू ऐप पे लॉगिन हो जाइए, अपडेट करिए प्ले स्टोर पे जा करके। ओके, तो अब मैं यह मान करके चलता हूं कि आप न्यू ऐप डाउनलोड कर चुके हैं और आप न्यू ऐप से ऑप्शंस ट्रेडिंग करना चाहते हैं। ओके, तो जैसे ही आप लॉगिन होगे इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। ये टॉप पे आपको निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी का ऑप्शंस दिखाई देगा। चूंकि आज के वीडियो पे हम ऑप्शंस पर ट्रेडिंग करना चाहते हैं और मोस्टली इंडिया पे लोग निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी पे ही ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं, तो हम भी क्या करेंगे, हम भी बैंक निफ्टी पे ऑप्शंस ट्रेडिंग करेंगे। तो चलिए हम सिंपली बैंक निफ्टी को क्लिक करते हैं। बैंक निफ्टी को क्लिक करेंगे, उसके बाद इस टाइप से हमको इंटरफेस दिखाई देगा। इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ऑप्शन चैन। ओके, और इसमें कॉल और पुट दो टर्म होता है, ATM, ITM, OTM ये भी एक टर्म होता है। तो इसीलिए मैं आप लोग को कह रहा हूं, अगर आप लोग ऑप्शंस ट्रेडिंग कंप्लीट सीखना चाहते हैं बेसिक से एडवांस तक, तो आप लोग हमारा क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, व्हाट्सएप पे मैसेज करके। तो चलिए हम समझते हैं कि ऑप्शंस पर ट्रेडिंग कैसे करना है। तो चूंकि आपको पता है ऑप्शंस पर दो टर्म होता है, या तो कॉल बाय करते हैं या तो आप पुट बाय करते हैं। तो आज के वीडियो पे हम क्या करने वाले हैं, पुट बाय करने वाले हैं। यानी कि हमारा इंडेक्स जितना ज्यादा नीचे गिरेगा उतना ज्यादा हमको प्रॉफिट होगा। ओके, तो चलिए हम पी साइड का एक स्ट्राइक प्राइस और एक प्रीमियम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हमारा पी या पुट साइड कौन सा है, ये है। ओके, तो इधर का हम एक स्ट्राइक प्राइस और प्रीमियम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए थोड़ा सा सर्च करते हैं, थोड़ा सा नीचे आते हैं।
तो गाइस हम अड़तीस हजार स्ट्राइक प्राइस का दो रुपये साठ पैसे वाला प्रीमियम पे पी बाय करना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसी को क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहां आपको बाय और सेल का ऑप्शंस आएगा। तो चूंकि हम एक ऑप्शंस बायर हैं तो हम क्या करेंगे, सिंपली बाय के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। तो ये हमने बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। उसके बाद आपका एक्सचेंज जो है एनएसई रहेगा, प्रोडक्ट पे आपका मार्जिन और इंट्राडे दिखाई दे रहा है, तो आपको यहां सिंपली इंट्राडे सेलेक्ट कर देना है। ओके, उसके बाद यहां आपका क्वांटिटी दिखाई दे रहा है एंड क्वांटिटी आपका एक लॉट पंद्रह क्वांटिटी का आता है बैंक निफ्टी पे। ओके, अब आपको लॉट साइज क्या होता है ये सारा कुछ नहीं पता, तो मैं आपको बार बार कह रहा हूं आपको स्टॉक मार्केट सीखना होगा, आपको ऑप्शन सीखना होगा, तभी आप ऑप्शन से पैसा बना सकते हैं। ओके, तो एक लॉट जो है बैंक निफ्टी पे पंद्रह क्वांटिटी का आता है, तो हमने यहाँ एक लॉट सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद ऑर्डर टाइप पे आपका मार्केट रहेगा और ये प्राइस भी आपका मार्केट रहेगा। अब आपको क्या करना है, सिंपली बाय के ऑप्शंस को क्लिक करना है। उसके बाद एक बार और कंफर्म बाय के ऑप्शंस को क्लिक करना है। तो देखिए गाइस आपका ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस हो चुका है। अब आप क्या करेंगे, सिंपली ऑर्डर बुक के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। ओके, और उसके बाद आपको सिंपली पोजीशन के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। तो आप यहां देख पा रहे हैं आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलना शुरू हो चुका है। हमने क्या किया है, बैंक निफ्टी पे ट्रेड किया है और हमारा एवरेज प्राइस जो है, हमने कौन से प्राइस पे एंट्री किया है, हमने दो रुपया पैंसठ पैसे वाले प्राइस पे एंट्री किया है। ओके, तो ये प्राइस ऊपर जाएगा तो हमको प्रॉफिट होगा और ये प्राइस अगर नीचे गिरेगा तो हमको लॉस होगा। अभी ना ही हमको प्रॉफिट दिख रहा है और अभी हमको ना ही लॉस दिख रहा है। ओके, कुछ भी प्रॉफिट एंड लॉस अभी हमको नहीं दिख रहा है, क्योंकि जिस प्राइस पे हमने एंट्री किया था उसी प्राइस पे अभी हमारा ये प्राइस चल रहा है। आप देख पा रहे हैं ये। ओके, तो इस टाइप से आपको क्या करना है, ऑप्शंस पर ट्रेडिंग करना है। काफी आसान है और इसका यूज आप लोग करिए, और नहीं आ रहा है तो एक दो बार और देखिए, क्लियर आपको समझ आ जाएगा। अब आप ये चाहते हैं कि मुझे सफिशिएंट प्रॉफिट हो गया या मुझे सफिशिएंट लॉस हो गया, मुझे यहां से एग्जिट होना है, तो आप क्या करेंगे, सिंपल स्क्वायर अप के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। ओके, आप क्या करेंगे, सिंपल ये स्क्वायर अप के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। चलिए मैंने इसको कर दिया। ओके, अब उसके बाद आपको सिंपली ओके के ऑप्शंस को क्लिक करना है। ओके के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद इधर कुछ भी नहीं करना है, सिंपली आपको सेल के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। एक बार और सेल के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, आप मार्केट से बाहर हो जाएंगे। ओके, तो ये सिंपल प्रोसेस है गाइस HDFC securities से ऑप्शंस ट्रेडिंग करने का और वहां से आपको एग्जिट होने का। ठीक है, अगर वीडियो आपको समझ नहीं आया तो एक दो बार और देखिए। एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, कई बार आपका ऑर्डर जो है मार्केट में प्लेस नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि ड्यू टू वोलाटिलिटी, वोलाटिलिटी ज्यादा होता है मार्केट पे, इसलिए आपका ऑर्डर ऑप्शंस पे कई बार प्लेस नहीं होता छोटे प्रीमियम पे। जैसे कि अभी, अभी हमने छोटे प्रीमियम पे ट्रेड किया था, तो इस टाइप के प्रीमियम पे आपका ऑर्डर जो है मार्केट में प्लेस नहीं होता। तो वो जो हमने इंट्राडे सेलेक्ट किया था ना, उसको आप मार्जिन करेंगे। एक बार वापस दिखाता हूं, ये बैंक निफ्टी हमने सेलेक्ट किया था, उसके बाद हम एकदम otm पे गए थे, है ना, इस टाइप के प्रीमियम सेलेक्ट किए थे। जैसे कि ये सात रुपये पांच पैसे वाले प्रीमियम पे हम ट्रेड करना चाहते हैं, बाय करेंगे। बाय करने के बाद हाँ मैंने क्या कहा आपको इंट्राडे सेलेक्ट करना। कई बार क्या होता है एकदम otm वाले प्रीमियम पे ना हमारा इंट्राडे वाला ऑप्शंस काम नहीं करता, तो आपको क्या करना है, ये मार्जिन सेलेक्ट कर देना है। मार्जिन सेलेक्ट करने के बाद आप ट्रेड करेंगे तो डेफिनेटली आपको ऑर्डर मार्केट पे लगेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो बस इतना ही प्रोसेस आपको अप्लाई करना है, आप अच्छे से ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हैं। और अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो ज्वाइन करिए हमारा क्लास, ओके, ठीक है। चलिए बाय बाय, टेक केयर। ये देखिए एक दो बार देखिए, आपको क्लियर समझ आ जाएगा।